हिसके हम लोग सर्फेस तेंज पठते हैं सर्फेस तेंजिन होथा क्या है बेशी कि यह स्थे हमारे वाटर मॉलिकुल से आसा होते एकंटेनर में तो यहां के जो नीचे वाले मॉलीकुलू से इंको यहां पर इए इसके तो यहां से भी This लग रिए constitu यहां कि अपने आपको श्रिंक कर ले कि ऊपर से उसको खोल के राखने की कोई ओस नहीं है कोई फॉर्स नहीं है थेक नहीं है तो फिर यह वाली यह सारी-सारीजू है और यह yup देखो लेका यहाएएथर इधर फोर्स इधर फोर्स इधर फोर्स पर है तो फिर obviously अगर तीन जगस लगेगी तो जो इसका resultant आएगा वो इधर ही आएगा ना इधर ही आएगा तो फिर वो retract करने की कोशिश करेगी उपर हो ले लिए तो फिर यहां पर भी यह भी tent करता है कि यह recoil हो जाए मतलब अपना यह collapse हो जाए अगर हमारी surface engine active रहेगी ठीक है तो इसको खोल कर रखने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं हम लोग सर्फेक्टेंट यूज़ करते हैं हम लोग ने यूज़ करते हैं हम लोग ने अब सर्फेक्टेंट में दो अगर हम लोग constitution की बात करें तो उसमें क्या-क्या होता है तो उसमें लिपिड के inclusion cells होते हैं थीक है वह सिक्रीट करते है जो मतलब वह सिक्रीट होते हैं ठीक है अब एक मिक्स्टर होता है जैसे फोस्फोर लिपिड्स का थीक है प्रोटीन्स का अगर मैं आपको दिखाऊंगो तो फॉस्फोर लिपिड मेंली कौन सा फॉस्फोर लिपिड यहां पर यूज होता है हमारा वह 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 लिपिड होता है डाय पालमटॉइल को तो यह हमने बनाया है हमारा मॉनिकल सर्फेक्टेंट का अब इसमें क हो चुछा लिपिड तो इसका जो फॉस्फोर डडेय कॉंपनेंट है यह है यह अश्यों ना यहीं यहां पर वह प्रेजंट विद्र यहां पर फ में यहां इनंडग संपर रखिलां तो क्या होता है कि इसको जैसे जो ये वाले molecules से उनकी क्या दिक्कत थी कि उनको उपर की जारा force ने लग रही थी तो यहाँ पर यहाँ पर हर जगा force लगी लेकिन उपर भी force लगे क्यों क्योंकि यह जो इसका dit parmatoil वाला component है यह hydrophobic है यह हाइड्रोफोबिक है इसलिए बाइड्रोफोबिक है इसको बाहर भी फोर्स लगती है और यह सर्फ़ेस टेंशन कॉस नहीं करता अब यह जो चीजें हैं यह उपर वली लियर बना लेती है और बाटर अंदर है और water molecules जो होते हैं उपर वाले surface पर कम कम रहे जाते हैं यह जागा अपनी हो कर लेते हैं अब जो collapsing pressure होता है ठीक है जिसे ही alveolah ही है यहां पे जो surface tension कि वजए से जो यह कोलाप्स होएगा वह किसी वह कोई pressure है ना वह pressure हम लोग कैसे calculate करते हैं कि जैसे अगर हम इतना pressure यहां से दें तो वह inflated रहें कि वह inflated रहें वही वह pressure होगा जिससे वह enclose होना चाहरे थे वह recall होना चाहरे थे तो वह जो collapsing pressure है हमारा collapsing pressure जो एकदम से वह हो जाए वह हमारा 2T by R वी कौन सा है लाप्लेस लोग ठीक है यह हमारा लाप्लेस लोग है 2T by R T is what T is surface tension ठीक है surface tension and R is radius अब अगर हम देखें कि हमने एक बड़ा ले लिया एक यह छोटा ले लिया normally क्या होता है कि यहाँ पर जो water molecule है यहाँ पर इसके according है यहाँ पर इसके according है तो इसमें क्या होता है कि surface tension दोलों में same है ठीक है यहाँ पर भी उतनी molecules है क्योंकि molecules यहाँ पर जादा हो लेकिन इसका area भी जादा है यहाँ पर गम है इसका area भी गम है तो इसकी surface engine same है ठीक है लेकिन यहाँ पर जो radius है उसका difference है तो वो collapsing pressure है वो inversely proportional to radius हो गया तो बतलब जितना कम radius होगा वो उतनी जल्दी collapse कर जाएगा समझ मैं तो यह इसकी tendency क्या होएगी कि यह collapse कर जाएगा तो इसमें जब यह collapse करेगा तो यह जो है इसमें से जो भी air है वो move करके यहाँ पर आ जाएगी ठीक है यहाँ पर प्रेशर लग जाएगी और यह जो है बढ़ा हो जाएगा तो without surfactant यह condition होती है कि surface tension both alveoli में same होती है greater pressure is required to keep the small alveoli open इसी लिए small alveoli क्लोज जाते हैं कि उनका collapsing क्लापसिंग प्रेशर वही प्रेशर होना जिससे हम उसे open रख सकते हैं कोई चीज बंद हो रही है ठीक है इतने प्रेशर से उतना ही प्रेशर अगर हम उपर से डाल दे तो वह चीज खुली रह जाएगी तो वही collapsing प्रेशर वही हुगा जितना उसे जितना उस आइल्बिलाई को खोल के रखने के लिए चाहिए अब हमने यहां पर डाल दिया surfactant अब यह विद surfactant वाला कीस है यहां पर जादा कम हो जाएगी तो हम लोग क्या कहते हैं कि with surfactant what happens the surface tension is reduced in small alveoli. चोटे alveoli में surface tension कम हो रहाएगी उससे क्या होगा अब उसका radius भी कम है उसकी surface tension भी कम है जादा कम इसके comparatively जादा कम यह हमने ले लिया P2 P1 क्या था हमारा 2T1 by R1 इसका radius भी बढ़ा है और इसकी tension भी इसके comparison में बढ़ी है तो इसका pressure भी normal रहेगा सो तो pressure distending both the alveoli यह जो pressure है ना यह दोनों का same हो जाता है और same air चाहिए उसको same pressure से वो collapse होना जाहेंगे बिकर सर्फ हमने tension burden tension जो है इसकी जादा कम करती ठीक है अब सर्फ actant जो surface tension है वो reduced in small alveoli जादा है तो alveoli अब stabilized है और अब इसकी tendency collapse होकर इसको देने की नहीं रहे तो मैं पता है अगर surface tension होती तो यह जो है unequal alveoli हो जाते है ठीक है कोई alveoli अपनी position जो है maintain ने कर पाता अपनी integrity एक तो वो दूसरा वो collapse हो जाते है यह condition होती तीसरा क्यों होता है perfusion की problem आजाती है अगर surface tension की problem कैसे क्योंकि यहां पर suppose blood vessel जा रही है ठीक है यह जो है यह श्रिंक करना चाहता है तो क्या होता कि यहां का जो चीज़ें यहां का जो water है वो होता है तो lack of surfactant होता है और यह newborn babies में होता है यह lack of surfactant बना ही नहीं उसे alveolar बंद रहाते है यह का होता है कि जब premature delivery हो जाती है तो surfactant नहीं बन पाता क्योंकि surfactant एंड वाले time में गुरू बहुत जादा गाता है 26-34 weeks में यहां पर बहुत जादा 34 weeks में गुरू बहुत करता है surfactant तो फिर जब हम लोग की premature delivery new born की होती है तो फिर यह नहीं बन पाता है उसके वरह से यह हो रहा था respirator distress syndrome तो हम लोग artificial अगर हम ब्रीधिंग देंगे तो बहु supportable है लेकिन नहीं तो fatal है ठीक है respiratory distress syndrome in new borns so this was about surfactants thank you